हे गाइस गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बिल्कुल अच्छे होंगे और यहाँ हम भी बिल्कुल अच्छे हैं। माता रानी की बहुत कृपा है हम पर। तो गाइस आज मैं पहली बार <laughs> अलार्म लगा के सोया हूँ कि मुझे आज उठना ही उठना है और मैं सुबह पाँच बज के तेईस मिनट का अलार्म लगा के सोया था। अभी पाँच बज के पैंतीस मिनट हो चुके हैं और पहली बार इतनी जल्दी उठा हूँ, वरना मेरी नींद खुलती है ग्यारह बजे सुबह। ग्यारह बजे से पहले नींद खुलती नहीं है। और आज मेरा उठने का रीज़न यही है कि आज मुझे दिखाना था कि जानो की मम्मा का स्ट्रगल, वो इसलिए कि आप लोग हमारे परिवार हो, आपको पता तो लगना चाहिए ना कि हम लोग मतलब कितना स्ट्रगल करते हैं और हमारी दिनचर्या कैसी रहती है। तो गाइस इसलिए मैं आज अलार्म लगा के सोया था कि ताकि मैं जल्दी उठ जाऊं और आप लोगों को पता लग सके कि हम लोग कैसे जीवन जीते हैं, कैसी हमारी दिनचर्या रहती है और क्या रहता है। तो गाइस जानू की दादी किस प्रकार एक माँ का रूप बन करके जानू का पालन पोषण कैसे करती है और किस प्रकार वो सारा दिन में स्ट्रगल करती है, ये इस पूरे व्लॉग के अंदर आपको मैं दिखाऊंगा। आप इस पूरे व्लॉग में बने रहिए, ये व्लॉग आप लास्ट तक देखिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा कि मम्मा मेरे कितना स्ट्रगल करते हैं, अपने लिए करते हैं, हमारे लिए करते हैं, मतलब सारा दिन में क्या करते हैं। और आप इस व्लॉग के अंदर देखेंगे तो आपको खुद लगेगा कि एक माँ, मतलब एक दादी का रूप हो करके एक माँ का फर्ज कैसे निभा रहे हैं मम्मा। तो पूरे व्लॉग में आप बने रहिए। तो गाइस अभी मैं पहुंच चुका हूँ नीचे माता श्री के पास और यहाँ मम्मी पी रहे हैं चाय, सुबह सुबह चाय पी रही है मम्मी। और यहाँ मम्मी ने लगा रखी है मशीन। मम्मी कपड़े धो रहे हो?
हाँ, कपड़े धो रही हूँ।
मतलब कल भी धोए थे, आज भी?
एक दिन छोड़ के पानी आता है, एक दिन छोड़ के धोने पड़ते हैं कपड़े।
अच्छा, मम, मम्मी उठ जाते हैं सुबह पाँच बजे और यहाँ मम्मी ने मशीन लगा ली। आधे कपड़े तो धो दिए होंगे,
हाँ, अब लगाई है।
अब लगाई है। तो यहाँ मम्मी ने मशीन लगा रखी है, मम्मी धो रहे हैं कपड़े और अभी मम्मी साथ के साथ चाय भी पी रहे हैं बैठे बैठे। तो तो गाइस अभी पहुंच चुका मैं मम्मी के रूम में। तो यहाँ सोई पड़ी है जानू और जानू की आदत है भाई बचपन से ना मुंह में अंगूठा लेके सोती है जानू। और यहाँ मम्मी भी जानू के पास बैठे हैं। एक्चुअली क्या है कि मैं वैसे जानू को रात को एक बजे अपने रूम में ले जाता हूँ, लेकिन अभी दो या तीन दिन से मैं अपने रूम में लेके इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि जानू की तबीयत हो गई थी ख़राब, बुखार हो गया था जानू को, इसलिए मैं एसी नीचे सुलाता नहीं जानू को। तो अभी क्या है कि जैसे मम्मी अपने पास ही सुलाते हैं जानू को, मम्मी का दिल नहीं करता जानू के बिना, क्योंकि मम्मी बचपन से ही जैसे छोटी थी जानू तो मम्मी अपने पास ही सुलाते थे जानू को। तो अभी जानू सोई हुई है भाई, जानू का अभी टाइम हो चुकी है सुबह की छः बज के पाँच मिनट और अभी जानू का स्कूल टाइम है सुबह आठ बजे। तो अभी मम्मी आधे से पौने घंटे बाद जानू को उठाएंगे। किस टाइम उठाओगे मम्मी?
सात बजे।
सात बजे उठाओगे?
ठीक है।
आठ बजे तक तैयार हो लेगी।
हैं?
सात बजे उठाऊँगी, आठ बजे तक रेडी हो जाएगी।
आठ बजे तक तैयार हो जाएगी जानू, फिर जान, जान, जानू जाएगी स्कूल। और अभी जानू सोई पड़ी है तो जानू को आपको दिखाता हूँ जानू कैसे सोती है। वैसे तो मम्मा के पास होती है, मम्मी के पास मम्मी को नींद नहीं आती जानू के बिना। ये जानू सोई पड़ी है देखो जी। <laughs> जानू अंगूठा अंगूठा बिना सोती ही नहीं है जानू।
दूध आता है उसका।
है?
कहती दूध आता है मेरे को, नींद नहीं आती इसके बिना।
अच्छा। इसका वैसे मतलब गाय का दूध बंद करवा दिया है अभी चालू है?
मिलता ही तो नहीं है गाय का दूध।
तो फिर
करते हैं पता कहीं से मिलता है तो। तो दो तीन जगह पता कर लिया, मिल तो नहीं रहा।
इसके लिए ना गाय का दूध आप मतलब पता करो, गाय का दूध बंधवाओ इसके लिए। एक टाइम पीती है, पर चलो पहले तो थोड़ा बहुत पी लेती थी, एक टाइम तो पिए कम से कम दूध।
मिल तो नहीं रहा ना, दो तीन जगह मैं पता करके आई हूँ, दो मिल तो नहीं रहा गाय का दूध कहीं डेयरी
तो कहीं और पता कर लेंगे, कोई बात नहीं।
कहीं डेयरी से पता करते हैं, मिलता है तो। ये तो
डेयरी से पता करो, बेचारी छोटी सी थी जब से गाय का दूध ही पी रही है।
शुरू से गाय का ही दूध पीती है, दूसरा तो पीती नहीं, दो तो फेंक देती है, पीती भी नहीं दूसरा तो।
कोई बात नहीं, गौ माता का दूध पी लिया।
पता करते हैं कहीं से मिलता है तो।
बेचारी को माँ का दूध तो महसूस मतलब नसीब हुआ नहीं।
चलो कोई बात नहीं, पल गई है ना।
और कोई बात नहीं,
हम्म, गाय का दूध ले आएँगे कहीं से पता करते हैं गाय का दूध।
गाय का दूध पता करो इसके लिए, आज ही पता करो, कोई नहीं, एक टाइम तो पी पिए बेचारी।
चल
चलो कोई नहीं, अब थोड़ी देर में उठाएँगे जानू को।
आज फ़ंक्शन है।
आज फ़ंक्शन है जानू का। जानू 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 जानू। तो गाइस अभी हमारी प्यारी सी कंजका, हमारी प्यारी सी कंजक रूपी मात भवानी सो रही है और जानू को अंगूठा लेके सोने की आदत है स्टार्टिंग से ही, बचपन से थी, छोटी सी थी जब से जानू अंगूठा लेके सोती थी, आज तक वो मतलब आदत है। अभी हम अंगूठे के साथ छेड़छाड़ इसलिए नहीं करते क्योंकि जानू अंगूठे, जानू का अंगूठा निकालते हैं मुँह से तो जानू रोने लग जाती है, इसलिए हम अंगूठे के साथ छेड़छाड़ नहीं करते। <laughs> तो भाई <laughs> भाई मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो हमारी प्यारी बिटिया रानी हमारे घर, हमारे घर में हमारी बेटी ने जन्म लिया। तो बड़े ही खुशनसीब वो लोग होते हैं जिनके घर में बेटी का जन्म होता है। एक्चुअली क्या है कि बेटियाँ बहुत खुशनसीब लोगों को मिलती है और हमें तो इतनी प्यारी बेटी ने मतलब हमारे घर में जन्म लिया, भगवान ने हमें बहुत प्यारी बिटिया रानी दी और हम बहुत खुशनसीब हैं हमारी प्यारी बिटिया रानी आपकी सपोर्ट से, आपके साथ से एक दिन स्टार बन के आपके बीच में आएगी और ये सिर्फ आपकी सपोर्ट और आपके साथ की वजह से ही हो सकता है। तो गाइज़ मैं ये कहूँगा, बेटियाँ पर हमें गर्व होना चाहिए। जिन घरों में बेटियों का जन्म होता है तो वो मतलब घर एक स्वर्ग होता है, मेरा कहना यही है। तो इसलिए बेटियों को पूरी इज्जत देनी चाहिए बेटियों।
तो गाइस मम्मी कर रहे हैं मेरे को तैयार और आज है इंडिपेंडेंस डे और आपको तो सबसे पहले इंडिपेंडेंस डे और आज मैं स्कूल में बहुत बड़ा फ़ंक्शन भी है, मैं उसमें बहुत सारा डांस भी करूँगी। आप इस व्लॉग को ज़रूर देखना।
तो गाइस जानू को रेडी कर दिए मम्मी ने स्कूल के लिए और जानू को रेडी करने के साथ साथ देखो भाई हमारा घर कितना मतलब मम्मी ने कपड़े भी धो लिए सुबह से अब तक और घर में झाड़ू पोछा वगैरह हम उठते हैं इधर तो मम्मी सब काम कर ही लेते हैं। तो यहाँ ये मम्मा की रसोई जो कि बिल्कुल क्लीन है और यहाँ मतलब फर्श वगैरह झाड़ू पोछे वगैरह सारे मम्मी आज टाइम से कर लिए।
और
टाइम से क्या वो रोज ही हो जाता है, हम इतने उठ के आते हैं इतने तो सब खाना पीना सब मम्मी रेडी रखते हैं हमारे लिए।
हम्म।
सारा कुछ जल्दी पाँच बजे उठते हैं हम।
पाँच बजे उठते हैं।
मैं तो अलार्म ही नहीं लगाती, फिर भी अलार्म बजता है तो मैं ही नींद नहीं खुलती, मम्मी भी भूल जाती है।
सारा कुछ।
हैं?
हम हम तो अलार्म ही नहीं लगाते, फिर भी अलार्म अपने आप बज जाता है तो फिर मम्मी मम्मी उठ जाते हैं और मैं नहीं उठती।
अच्छा।
हम्म।
<laughs> तो भाई ये है माँ की ममता। भाई सुबह से जब तक हमारा उठने का टाइम होता है जब तक तो मम्मी सारा काम फिनिश।
नहीं नहीं पापा, सबसे सबसे पहले मम्मी, फिर दादू, फिर मैं, फिर सबसे लास्ट में आप।
और अभी आपको दिखाऊँगा मैं। अच्छा अभी आपको मैं दिखाऊँगा नेक्स्ट कि अभी इसके बाद मम्मी क्या करते हैं। तो गाइज अभी हम जा रहे हैं हमारी गाड़ी के पास और जानू होगी यहाँ तिरंगा में, भारत माता के रंग में रंगी है जानू और हाथ में ले लिया तिरंगा।
और एक आज इंडिपेंडेंस डे है तो आज भारत माता की जय हो जाए।
सेवा करियो।
<laughs> तो अभी गाड़ी के पास पहुँच गए, मैं जानू को छोड़ने जा रहा हूँ स्कूल। और
फिर सबसे लास्ट में आप भी आ जाना।
है?
बारह बजे आप भी आ जाना।
ठीक है, मैं बारह बजे पहुँच जाऊँगा। मैं नहीं नहीं करके आऊँगा ना।
ठीक है।
अभी मैं जानू को छोड़ने जा रहा हूँ स्कूल और क्योंकि आज जानू के स्कूल में फ़ंक्शन है तो ये हमारी गाड़ी के पास पहुँच चुके हैं हम। ये लोग खोल दिया और अब चलते हैं जानू को स्कूल छोड़ने। तो गाइस आ गया जानू का स्कूल और जानू जा रही है।
स्कूल।
स्कूल जा रही है जानू। आज जानू का है फ़ंक्शन।
हाँ।
तिरंगा तो दिखा दो। एक भारत माता का वो गीत आपने याद कर रखा था, वो भी जल्दी से सुनाओ मेरे को।
भारत माँ की सेवा करियो, दुश्मन से तू खुल के लड़ियो, मेरी बिल्कुल फ़िक्र ना करियो। हाँ हाँ हाँ।
<laughs> बहुत अच्छे बहुत अच्छे। भारत माता की वंदे।
जय मातरम।
चलो अब स्कूल जाओ अच्छे से और अच्छे से परफॉर्मेंस देना स्कूल में, ठीक है ना?
ठीक है ठीक है।
तो जाओ आप स्कूल। लॉक खोल दूँ? रुक जाओ, मैं खोल देता हूँ। हाँ ये ऐसे खोल लो। तो जानू चली गई स्कूल, बाय।
बाय।
तो गाइस अभी मैं पहुँचा हूँ हमारे घर के पास में बिल्कुल एक स्कूल है और ये दिखा रहा हूँ मैं आपको मम्मी का नेक्स्ट स्ट्रगल कि मम्मी का स्ट्रगल क्या है। मम्मी आते हैं यहाँ पास के स्कूल में और यहाँ छोटे छोटे बच्चों को चीज़ें सेल करते हैं। तो भाई काम करने में कोई शर्म नहीं है और ये है मम्मी का स्ट्रगल क्योंकि हम लोग मतलब सादा जीवन जीते हैं और मेहनत करके खाते हैं। और यहाँ मम्मी भी बच्चों को रिसेस के टाइम में आते हैं, चीज़ें मतलब सेल करते हैं। तो ये है मम्मी का नेक्स्ट स्ट्रगल। तो गाइज़ आपको मैं बता देता हूँ कि जिस स्कूल में मम्मी बच्चों को चीज़ें देते हैं मतलब ये खाने पीने का सामान बांटते हैं तो यहाँ मेरे पापा जी की कंटीन है एक छोटी सी और मम्मी रिसेस टाइम में आ जाते हैं और पापा की हेल्प करने के लिए, क्योंकि पापा के साथ बच्चे हो जाते हैं ज़्यादा स्कूल में तो पापा की हेल्प करने के लिए भाई मम्मी मतलब रिसेस टाइम में आ जाते हैं। और अभी यहाँ से 12 बजे तक घर पहुँचेंगे। घर पहुँचने के बावजूद फिर दोपहर के लंच की तैयारी। तो भाई मेहनत करना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है और मेहनत करने में देखो कोई शर्म नहीं है। आप कोई भी काम करते हो मतलब जीवन में इंसान कोई भी काम कर ले, मेहनत करना बहुत अच्छी बात है। इसलिए हम मेहनत करने में कोई शर्म नहीं करते, चाहे वो काम कैसा भी हो। भाई हम कोई बुरा कर्म तो कर नहीं रहे, अच्छा काम करो, चाहे काम कोई भी करें, हम मतलब मेहनत करके खाना बहुत अच्छी बात है। तो अभी आएँगे मम्मी घर पे लंच की तैयारी, क्योंकि 12 बजे आते हैं घर पे और 12 बजे आने के बाद फिर लंच की तैयारी, फिर लंच के आने के बाद मतलब लंच होने के बाद जानू आ जाती है स्कूल से, जानू के फिर ड्रेस चेंज वगैरह करना, ये सब आपको मैं दिखाऊँगा, आप बने रहिए। तो गाइस आ गई है जानू स्कूल से और यहाँ जानू का गुस्सा देख लो। किस बात पे गुस्सा है भाई? बताओ।
गुस्सा आसमान पे।
जानू का गुस्सा आसमान पे। देखो, गुस्सा भी, अब लोग देखेंगे जानू कितना गुस्सा करती है।
ये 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 देख, ये लाई तो है फिर।
जानू का गुस्सा बता देता हूँ किस बात पे है। जानू को लेना है एक टैब, ठीक है? और यहाँ जानू ने टैब फेंक के मारा। ऐसे क्यों भाई? शाम को नया टैब ना मिले आपको फिर बताना, ठीक है? शाम को नया टैब पक्का मेरी तरफ़ से आपको गिफ्ट। तो गाइज़ अब दिखा रहा हूँ आपको मम्मी की एक छोटी सी शॉप जो कि हमारे ही घर में है और मम्मी दिन में जाते हैं पापा जी की कंटीन पर बच्चों की हेल्प करवाने। तो ये मम्मी की शॉप है, मम्मी शॉप भी चलाते हैं और सुबह सुबह से मतलब रात तक मम्मी का यही रहता है कि सुबह उठना जल्दी, फिर जा, जानू को तैयार करना, स्कूल भेजना, फिर हमारे लिए खाना बनाना, तो फिर मम्मी कंटीन चले जाते हैं पापा की। तो पापा की कंटीन इसलिए जाते हैं मम्मी पापा को मतलब चलो मम्मी बताएँगे, बताओ मम्मी।
क्या तेरे पापा ऊपर चढ़ नहीं सकते, फिर मेरे को जाना पड़ता है ऊपर कंटीन
हाँ भाई पापा ऊपर नहीं चढ़ सकते छोटे छोटे बच्चों को, मम्मी इसलिए चीज़ मतलब देने जाते हैं बच्चों को। और हाँ जी हाँ जी।
नीचे आते नहीं है ना नीचे छोटे छोटे बच्चे हैं, नीचे गिर जाए।
तो मम्मी थकावट नहीं होती सारा दिन? मैं तो आपको रोकता हूँ, छोड़ दो।
क्या करूँ फिर, सारा दिन टाइम तो पास नहीं होता खाली।
ले अपने को कोई दिक्कत थोड़ी ना है, अब मैं मैं हूँ ना।
दिक्कत तो नहीं है, फिर सारा दिन खाली बैठ के करूँगी क्या, करूँ क्या? टाइम पास हो जाता है इधर उधर बैठने से तो टाइम पास हो जाता है और क्या।
मतलब सारा दिन थक, थकान नहीं होती, रेस्ट रुस्ट कर लिया करो, छोड़ दो आप।
बस ये थोड़ी देर बढ़ा दूँगी, फिर रेस्ट कर लूँगी थोड़ी देर दोपहर को।
तो भाई ये माँ का प्यार है, माँ की ममता है। मम्मी मतलब सारा दिन इतनी मेहनत हमारे, हम नहीं कर पाते, मतलब इनका एहसान हम कैसे बुलाएँगे, और क्योंकि सुबह से लेकर रात तक मतलब रेस्ट भी ना करना और सारा दिन मतलब मेहनत करना। तो गाइस गुड़िया को भी पालना मतलब और मतलब हमारे लिए भी करना, घर का सारा काम भी करना, ये सब मम्मी करते हैं। तो ऐसी माँ के लिए सल्यूट है दिल से। क्या हो गया, रोने क्यों लग गए? क्या हो गया बताओ बताओ। नहीं नहीं बताओ क्या हो गया, बताओ बताओ। अरे चुप हो जाओ, कोई बात नहीं। <laughs> कोई नहीं मम्मा, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ। उन्होंने सामान लेने आए, उनको सामान दे दो, चुप हो जाओ। कोई नहीं, भगवान ने दिन दिखाए हैं तो अच्छे भी दिखाएगा, कोई बात नहीं।
तो गाइज़ मम्मी हो गए थे इमोशनल मैं मम्मी को ले आया हूँ अंदर और क्योंकि ना माँ की आँखों में आँसू देखे जाते और ऐसा नहीं है कि मतलब कि हम कोई मजबूरी में करते हैं। मम्मी को शौक है भाई, मम्मी खाली रहना पसंद नहीं करते। तो भाई मेहनत करना कोई बुरी बात नहीं है, ये सच है। और क्या है कि सारा दिन मतलब सुबह से लेकर शाम तक यही रहता है मम्मी का कि मम्मी कहते हैं कि खाली बैठना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि आना जाना कहीं हम किसी के साथ रहता नहीं हमारा, हम घर में ही टाइम स्पेंड करते हैं। गुड़िया रानी है।
पापा सारे कहते हैं कि भी ये मेरी मम्मी नहीं है, मम्मी नहीं है, मम्मी नहीं है, दादी है दादी है।
कौन किसने कहा है? कहते मेरे मेरी मम्मी है।
सारे कहते हैं। मैं कहता हूँ।
फिर कहने दे।
मम्मी तो है आपके।
जो कहता कहने दे।
क्या?
हैं?
क्या?
और क्या?
मैं क्या कहता हूँ?
कहने दे फिर कहते तो कहने दे। मेरी मम्मी है ये तो।
हम्म हम्म।
हूँ ना। किसने कहा है तेरे को?
कहते हैं सारे।
कौन सारे कहते हैं?
मेरे को नहीं पता।
पता नहीं है फिर ऐसे ही बोल रहे हो।
सच्ची में।
<laughs> सच्ची में।
सारे कहते हैं, मेरे को नाम नहीं पता।
नाम नहीं पता, सारे कहते तो सुना ही ना कर किसी किसी की सुनना ही ना कर।
तो सबकी मत सुना कर। कब कोई कहे ना अब कोई कहे ना किसी को मतलब कि कह दियो कह दियो मेरी मम्मी है मेरी बस।
किसी की सुननी ना, सुना ही ना कर।
ठीक है? हाँ।
तो गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना भी भूल गई थी। बताऊँ? अभी लेके आती हूँ।
तो गाइस देवकी ने कान्हा जी को जन्म दिया था, लेकिन पाला यशोदा मैया ने था। कोई बात नहीं, जन्म किसी और ने दिया, लेकिन पालने वाली असली हकदार माँ का रूप इन्हें कह सकते हैं हम। क्यों भाई जानू?
हाँ।
बिल्कुल कह सकते हैं, क्योंकि मम्मी है जिन्हों जिन्होंने पाला स्टार्टिंग से लेकर अब तक। अब बेटी, क्योंकि ना हम दो भाई हैं, मम्मी की बेटी, मम्मी स्टार्टिंग से कहते थे बेटी नहीं है, अब मम्मी को बेटी भी मिल गई है। <laughs> तो कोई बात नहीं, अब हम बहुत अच्छी ज़िंदगी जीना चाहते हैं, बहुत अच्छे से मतलब हम लाइफ स्पेंड कर रहे हैं और मैं अपने आप को खुशनसीब मानते हैं कि हमारे घर में जानू का जन्म हुआ। है ना मम्मी?
हम्म।
है? रोना नहीं है, अब इमोशनल नहीं होना, बिल्कुल भी नहीं होना। हमारे घर में हमारी प्यारी बेटी ने जन्म लिया, हम बहुत मतलब खुशनसीब हैं।
दो बेट
और वैसे एक बात बताता हूँ आपको, जिनके घर में मतलब बच्चे नहीं होते जिनके, उनका हाल पूछो जाके, लेकिन हमारे घर में इतनी प्यारी बच्ची ने जन्म दिया।
दो बेटियाँ हमारी, दो ही बेटियाँ हमारी,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, दो बेटी है हमारी। तो हमारे घर में मतलब बेटियों ने जन्म लिया, हम इसके लिए बहुत खुश हैं। भगवान से हम यही दुआ मांगते हैं कि हम ऐसे ही मतलब बहुत अच्छे से अपनी ज़िंदगी गुजारे।
और हमारी दोनों बेटियाँ सुखी रहे बस।
और तो गाइज मैं आपसे यही कहूँगा कि प्लीज़ आप दिल से यार सपोर्ट करो हमें, मतलब इतना सपोर्ट करो, आपका प्यार इतना चाहिए हमें कि हम बहुत आगे तक जाएं, है ना?
हम्म हाँ।
तो आज का मैंने आपको मम्मी का आपको दिनचर्या दिखाया क्योंकि आप हमारा परिवार हो, आपके साथ हम सब शेयर करना चाहते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए, परिवार के आगे मतलब कुछ नहीं छुपाना चाहिए। आपको भी पता हो कि हम मतलब सब आपके बीच में शेयर करते हैं, आपको कैसा लगते हैं। तो ये माँ, मेरी माँ जैसी माँ दुनिया में कोई हो ही नहीं सकती, क्योंकि मुझे पता है यार मम्मी स्ट्रगल सुबह से लेकर रात तक कैसे मतलब किस हालात में मम्मी कैसे काम करते हैं और कैसे कैसे रखते हैं मतलब हम इतनी मेहनत कभी ज़िंदगी में ही नहीं कर सकते। तो माँ को सल्यूट है दिल से। तो गाइस आज का व्लॉग करते हैं यहीं पर एंड।
एक चीज़ भी बतानी थी।
एक चीज़ तो बता दो।
ये ना मेरा न्यू आईपैड
<laughs> तो ये जानू का सरप्राइज़ है भाई, टैब लेके आया है, लेकिन शाम को टैब गिफ्ट मैंने देना है, ये टैब सिर्फ़ यूज़ करने के लिए लेके आया है।
क्योंकि ना ये छोटा सा है। मैंने पापा से इतना बड़ा इतना बड़ा मांगा था और पापा ने छोटा सा ले लिया।
बड़ा, वो शाम को, वो शाम को, वो शाम को देंगे आपको। अब अच्छे से गए, बोल दो सबको कि सपोर्ट करे हमें।
हम्म आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो लाइक करो शेयर करो कमेंट करो सब्सक्राइब करो। तो आज का व्लॉग करते हैं यहीं पर एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए बाय
मम्मी आप भी बोल दो आज कुछ।
बाय।
बाय नहीं करनी, आप सपोर्ट के लिए बोलो।
गुड बाय
नहीं, बोलो।
बट बोल दिए बेटी ने बोल दिया।
बेटी ने बोल दिया, आप भी बोलो। आपकी भी मानेंगे ना सभी। बोलो, जल्दी बोलो, अच्छे से।
मैं जानू ने बोल दिया। बाय।
बाय आज का व्लॉग करते हैं यहीं पर एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए बाय हाँ हाँ
भाई जानो जानू ने मम्मी की तरफ़ से बोल दिया है ना? चलो ठीक है, अब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बहुत अच्छे अच्छे व्लॉग लेकर आएँगे आपके बीच में हम।
हाँ।